अभी हम madhubani जिला के अरेर थाना अंतर्गत जो है ढंगा गांव में पहुंचे हैं। बता दें कि बीते दो दिन पहले जो है मैट्रिक परीक्षा देकर के इस गांव की कुछ बच्चियां जो है सो madhubani से सीधा अपने गांव की तरफ आ रही होती है। उसके दरमियान जो है दो बच्चियों के बीच में तू-तू मैं-मैं होती है। क्या हुआ था मामला?
मामला ये हुआ था कि ये दीपाली कुमारी है और दीपाली कुमारी और मनीता कुमारी के बीच में लड़ाई हुई।
अच्छा,
बस तू तू मैं मैं हुई, थोड़ा सा हुआ और उसके बाद जब हम लोग आ रहे थे
कहाँ पे ये बा- ये तू तू मैं मैं कहाँ पे हुआ?
एग्ज़ाम हॉल से निकलने के बाद madhubani से मनीता हल्ला कर रही थी, पर अ, नाजीपुर में आके हल थोड़ा तू तू मैं मैं हुआ।
आप लोग एक ही गाड़ी में थे?
हाँ, हम लोग एक ही गाड़ी में थे।
इससे पहले भी जाते थे?
हाँ, इससे पहले भी जाते थे।
तो जा रही थी तो उस समय आप इससे पहले कभी इस चीज़ की बात चर्चा नहीं हुई थी?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं हुई थी।
अच्छा, जब नाजिरपुर में आप लोग पहुंचती है तो उसके बाद जो है सो क्या हो जाता है मामला?
मामला ये हो जाता है कि दीपाली का बहुत ज़्यादा सर दर्द कर रहा था।
आप दीपाली हैं, आपका सर दर्द हो रहा था, आ, आप ही इसी गांव के हैं, आपके साथ में ही थी।
जी। जी। हाँ। जी।
हाँ, उसके बाद क्या होता है?
उसके बाद ये हुआ कि जब ये बोली कि तुम हल्ला मत करो, मेरा सर दर्द कर रहा है, तो मनीषा कुमारी उस पर लड़ाई करने लगी। वो बोली तेरा बाप का ऑटो है, तो ये भी बोल दी कि तुम्हारा पति का ऑटो है। थोड़ा बहुत हुआ उस पर। और ये बात हम सुने हैं कि हम लोगों के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि हम लोग उसको धक्का दे दिए ऑटो से, तो ये एकदम गलत बात है, हम लोग कुछ नहीं किए हैं ऐसा। और उस टाइम मैं कुछ बोली भी नहीं थी, बस दीपाली और मनीता के बीच में हुआ था।
हम्म, इतना ही बात होकर के उस वहाँ पे हो गया।
हाँ, इतना ही हुआ।
जब आप जो है मिनिते मिनीता से जब बातचीत किए कि अ, मेरा सर दर्द कर रहा है, तो मिनीता ने क्या कहा?
वो मेरे को बोली मतलब कि तू नहीं बात कर रही है ये वो सब, तो मैं बोली मैं तो बात नहीं कर, नीचे मुंडी करके मतलब मैं रो रही थी, मेरा बहुत तेज़ सर दर्द हुआ।
अच्छा।
तो मैं उसको इतना ही बोली कि तू थोड़ा धीरे बोल, बहुत कस के मतलब बोल रही है, मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है। वो मतलब नहीं बात मानी और उल्टा मेरे को बोली तू तू मतलब मुंह बंद कर, मतलब धमकी वमकी मतलब थोड़ा बहुत मतलब लड़ाई झगड़ा हुआ।
हम्म। लड़की में भी धमकी धमकी होता है,
हाँ, वो मेरे को बोली तू घर चल, तेरे को मेरा भाई तेरे को देख लेगा।
तो आप सीधे चुप रह गई।
हाँ, मैं चुप हो गई, बस इतना ही बात हुआ।
हम्म।
फिर मतलब हम लोग आए, मतलब कलवाही पे जैसे हम लोग पहुंचे मतलब चौक पे, तो वो गाड़ी से तीनों लड़की उतर गई और रोते रोते अपने घर आई, अपने पापा को भाई को सबको बताई। तो हम लोग गाड़ी में ही थे अपना, हम लोग चौक पे देखे वो लड़की सब कहाँ गए, तो कोई बताया कि वो ल-, दो लड़की इधर से गई है अभी रास्ते से। तो हम लोग चले आए पुला पे। जैसे ही हम लोग पहुँचे इसका नहीं नहीं, हम लोग वहीं मतलब उतरे चौक पर से कुछ खाने पीने के लिए।
उधर से आप पीछे हो गए थे? अच्छा।
तो वो लोग अपना ज-, इतने देर में वो लोग आ गई घर पे पैदल ही, गाड़ी से उतर के रोते रोते वो लोग अपने घर को घर में बताई सारा मतलब कि ये वो हुआ।
हम्म, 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 जी।
उसका भाई चार लड़के से यहाँ पुला पे हम लोग को घेर लिया चारों बगल से, और मेरे को बोला तू गाड़ी से नीचे उतर, तेरे को मैं बताता हूँ।
हम्म, हम्म।
मैं गाड़ी से नीचे नहीं उतरी, मेरे को डर हुआ कि वो मुझे मारेगा।
आपका घर कहाँ पे है?
मतलब थोड़ा पीछे है इधर काली मंदिर के मतलब उस साइड में।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, ये मेरी फ्रेंड है, तो मैं भी इसके घर पे भी आई हूँ।
अच्छा, ठीक होगा।
तो वो गाड़ी घेर के मेरे को धमकी दिया, तू नीचे उतर तब मैं तेरे को बताता हूँ।
नहीं, धमकी कौन दिया आपको बताइए ना?
राहुल कामत।
अच्छा।
हाँ, तो वो हमको बोला, तो मैं नीचे नहीं उतरी, मैं अपने घर गई, मेरे गाड़ी का फॉलो किया कि मेरा घर किधर है।
हम्म। हम्म।
पीछे करते करते मेरे घर तक पहुंचा, चार लड़का से, एक ही बाइक पे चार लड़का था। मेरे दो का नाम तो नहीं पता सर, एक का नाम कुंदन यादव था, एक का नाम राहुल कामत है।
चारों लड़का के नाम बोल सकते हैं? हम्म। हम्म।
हाँ, उसके बाद वो चारों मेरे घर गए, मेरे चाचा सब वहाँ पे सब थे, वो लोग मेरे को धमकी दिए, मेरे पापा को मतलब बोले उसके बाद फिर हम लोग बात यहीं पे ख़त्म हो गया था।
अच्छा, उसके बाद क्या हुआ? हम्म। हम्म।
उसके बाद अगले हम उसके बाद हम लोग अगले दिन एग्ज़ाम देने के लिए गए।
हम्म।
फिर इसके साथ लड़ाई झगड़ा हुआ।
इसके साथ फिर बाद में होता है।
हाँ ये मतलब
आपके साथ उसके बाद ही तो बता रहे हैं कि हम घर चले गए उसके बाद में नहीं हुआ।
हाँ।
तो फिर दीपावली वाला मामला तो वहाँ पे सलटा गया।
हाँ तो उसके बाद वहीं पे सलटा गया।
हम्म।
फिर जब हम लोग मंगलवार को मैं स्कूल गई एग्ज़ाम देने, फिर से गई एग्ज़ाम देने।
अगला नेक्स्ट डे।
हाँ नेक्स्ट डे एग्ज़ाम देने गई।
हम्म।
तो मैं और मेरी कुछ दोस्त थी तो वो लोग आपस में बात कर रहे थे कि ये सब हुआ था रात में। तो उस पर बिनती कुमारी आके मुझे बोलती है कि मैं तुमको तोड़ दूँगी घर पे चलो। बिनती का कोई सीन नहीं था उसके पीछे अगले पिछले दिन। पर बिनती मुझे
अगला दिन में पहला दिन में किसका सीन था मेन?
मनीता का था और दीपाली का था।
हाँ अच्छा।
हाँ और उसके अगले दिन हाँ बिन, बिनती के साथ हाँ हाँ हाँ।
उसके बाद तुम आ, आपके साथ और बिन मिनती के साथ में हो जाता है। अच्छा।
बिनती के साथ बिनती मुझे बोली कि तुम घर पे चलो मैं तुमको तोड़ दूँगी। तो मेरी कुछ सहेलियाँ थी वो बोली कि तुम हम घर पे क्यों यहीं पे उसको तोड़ के दिखाओ।
हम्म।
तो वहीं पे मुझे वो लोग बहुत रुलाई थी और मेरा एग्ज़ाम भी बहुत ख़राब गया था उस दिन का क्योंकि मेरा मैं इतना रोई थी कि मेरा आँख एकदम और मेरा तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब था उस दिन।
हम्म। हम्म।
तो फिर जैसे ही मैं आई घर पे एडमिट कार्ड रखी एडमिट कार्ड रखी और जैसे ही मैं मंदिर के लिए जाने लगी, बाहर निकली तो बिनती कुमारी मेरे घर पे आई यहाँ पे और दलान पे आके और मेरा एकदम से हाथ पकड़ ली और बोली कि मैं बोल रही, बोल ही रही थी कि तुम लोग मेरा, मुझे मौका तो मेरे घर पे कोई नहीं है, मेरी मम्मी सब सब मंदिर गई थी। शाम का सवा साढ़े छः बजे बज रहा था लगभग।
हम्म। हम्म।
इतना हुआ, उसके बाद मुझे ये खींच के ले गई और इसकी ये पहले ही ये झुंड बना के रखी थी, बीस पच्चीस महिला थी, जिसमें मनीता भी थी, मनीता की मम्मी भी थी, नीतू भी थी, सोना कुमारी भी थी, इसकी लोग, इसकी भी फैमिली थी और बिनती की पूरी खानदान था, उसका पूरा खानदान था। और तो मुझे कोई बोलने का मौका भी नहीं दिया, मुझे एकदम से मारने लगा सब पकड़ के, बीस पच्चीस औरत।
हम्म।
पहले बिनती मारी हाँ पहले बिनती मारी, उसके बाद मैं बोली कि तुम ऐसे मारो मत, पहले मेरी बात सुनो।
आपको मारने लगा। हम्म।
फिर वो लोग मेरा कुछ नहीं सुनी, मैं बहुत कोशिश की ये लोग मेरी बात सुने, ऐसा कुछ नहीं हुआ, सब मिलके मुझे बहुत मारा। तो बिनती की बड़ी बहन है, वो बोली कि एकदम हाथ फैला दी और बोली कि इसको मत मारो, इसका बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है। तो जब तक वो समझा रही थी तब तक मैं एकदम अपना जान बचा के भागी वहाँ से। तो मेरी बहन मिल गई रास्ते में, बहन मिली, उसके बाद कुछ देर बाद मम्मी भी मिली, सब मुझे एकदम एक जगह है वहाँ पे बैठाया, सब मुझे साल वाल ओढ़ाया। मेरा बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब था और मार भी लगा था बहुत ज़्यादा, सर फूटा हुआ है, ये हाथ नहीं उठ रहा है मेरा। और जब मैं फिर दीपाली को भी बुलाई कि चलो तुम भी चलो, तो जब हम चार चारों चारों आदमी आ रहे थे तो मेरी बहन बोली कि तुम क्यों मारी हो मेरी बहन को, तो ये लोग फिर से हम चारों आदमी को मारने लगा।
हम्म।
तब लड़का सब भी था, लड़का सब भी हाथ उठाया, राहुल था, गुलाब
हम्म।
हाँ मेरे को भी मार लगा है।
था, आ, इसको भी मारा, मेरी मम्मी को भी मारा।
गुलाब के बारे में कहा कि वहाँ पे नहीं था वो भोज खाने गया हुआ था।
नहीं, वो सब भोज खा के आ गया था।
अच्छा।
जब मैं अकेले थी, जब मुझे अकेले मारा गया तब कोई लड़का नहीं था, क्योंकि झूठा इल्ज़ाम मुझे लगाने का किसी पे शौक नहीं है।
हम्म।
हाँ, जब दोबारा बार मेरी चारों चारों आदमी को मारा गया तो तब वहाँ पे लड़का सब भी था, सब आदमी था और सब देख भी रहा था, मार भी रहा था।
सब खड़े होके देख रहे थे।
तो लड़का सभी आपको मारा पीटा है?
हाँ बदतमीजी किया है वो लोग।
हाँ लड़का भी मारा लड़का भी मारा है। और उसके बाद फिर वो सब राहुल बोला कि चलो ना तुम जिसको बुलाना है उसको बुला लो। फिर मेरी बहन पूरे अपने मुखिया भैया को, सरपंच को, सबको कॉल की तो वो लोग घर पे नहीं थे तो नहीं पाए, वो नहीं आ पाए उस टाइम। पर वो लोग बोले कि तुम लोग प्रशासन की हेल्प लो। तो मेरी बहन मैम को कॉल की, मैम लोहा में ही थी, मैम लगभग दस मिनट में आ गई मैम।
हम्म दस मिनट आ गई।
हाँ मैम दस मिनट में ही आ गई क्योंकि लोहा में बगल में ही थी।
हम्म हम्म।
मैम आई तो जैसे ही मैम मेरा हालत देखी तो मैम समझ गई इसको कितना मार लगा है। फिर मैं बोली कि मेरा गाड़ी ये घेर लिया था तो मैम राहुल को बैठाई, गाड़ी में जैसे ही बैठाई तो राहुल मुझे बोल रहा है कि जा तो रहा हूँ पर आऊँगा तो मैं तुझको छोड़ूँगा नहीं। शासन के सामने, प्रशासन के सामने में मुझे फिर से वो धमकी दिया कि मैं जा तो रहा हूँ पर आऊँगा तो तुमको छोड़ूँगा नहीं।
प्रशासन के सामने में। हम्म हम्म।
और फिर मैम को ये सब जैसे मैम जैसे ही राहुल को बैठाई तो मैम के ऊपर ये लोग धक्का मुक्की किया, उस उनका मैम का गाड़ी दिया, मैम सबको बना लिया गया था। मैम बहुत, मैम एक गिलास पानी मांगी तो गुलाब ठाकुर बोला कि तुम इसको पानी क्यों दे रही हो, पानी नहीं मैम को, पानी तक नहीं मैम को पीने दिया। मैम का बहुत ज़्यादा तबीयत खराब हो गया था। मैम मैम सीधा बोली कि गुलाब ठाकुर फिर उसको बोला कि इसको रस्सी से बांध के मारो, इसको पानी मत दो, इसको पानी मत दो, इसको रस्सी से बांध के मारो। फिर मुखिया भैया, मुखिया जो है अवध किशोर झा हम लोग गांव के ढंगा पंचायत के, तो वो फ़ोन किए कुछ आदमियों को और फिर पूछे, बोले कि तुम लोग वहाँ पे जाओ, प्रशासन को घेर लिया, ये सब बंदी बना लिया है। और जब प्रशासन को हम लोग मारते हुए देखे तो हम लोग भागे अपने घर के तरफ, तो घर के तरफ आया ये सब फिर से और मेरा एकदम गेट तोड़ दिया है। गेट का हालत अब
उन लोगों का कहना है कि जो हम प्रशासन को हम लोग मारे नहीं बल्कि एक मिनती जो लड़की है उसको जैसे प्रशासन जैसे मारा उसके बाद वो बेहोश होकर के गिर गई और तब जो है लोग ग्रामीण जैसे उसको कोचिंग में जैसे बैठा दिया यानी एक प्रकार से बंधके बनाना हुआ उसको बैठा दिया गया ऐसा कोई मामला है?
ऐसा कोई मामला नहीं है, मैम किसी के ऊपर हाथ नहीं उठाई, मैम बस सबको समझाने की कोशिश कर रही थी।
हम्म
उल्टा उनका फ़ोन भी छीन लिया गया।
और मैम के ऊपर, हाँ मैम जब वीडियो बनाने के लिए अपना फ़ोन निकाली तो मैम का फ़ोन छीन ली बिनती कुमारी। और ये हम भी वीडियो देखे हैं, लाल बाबू ठाकुर रात में पोस्ट किया है एक वीडियो, जो वो वीडियो एकदम सरासर झूठा है, वो वीडियो इस ये वीडियो एकदम झूठा है और मैम के ऊपर और हम लोगों के ऊपर ये सब उल्टा इल्ज़ाम लगा रहा है।
हम्म। अच्छा।
पर मैम किसी के ऊपर एकदम हाथ नहीं उठाई। मैम मैम बहुत अच्छी थी, मैम मैम को बहुत ज़्यादा चोट भी लगा है।
अच्छा। उन लोग का कहना है जो उन लोग का पक्ष सुना है हम लोग का पक्ष सुनबे नहीं किया उसके बाद जो है सीधा आया मारपीट करने लगा।
नहीं, जब मैम आपसे पूछेगी कि आप मेरा बात सुनिए, बोलिए आप, तो आप दस जगह से दस आदमी बोलने बोलिएगा तो मैम थोड़ी ना सुन पाएगी वैसे में। तो पहले मैम मेरा बात सुन रही थी, बोली कि मैं सबका बात सुनूँगी, मेरा मुझे टाइम दो थोड़ा।
अच्छा ये बताइए कि इस इस घटना को लेकर के कि जातिवाद का भी कुछ मामला इशू है?
नहीं, जातिवाद का कोई मामला नहीं है, जातिवाद को हम
अच्छा आप लोगों ने उनको बोला कि तुम लोग इस जाति में उन लोगों का कहना है कि हम लोग को बोला कि तुम इस जाति से हो इस जाति से हो तुम लोग यहाँ पढ़ती हो इसलिए तुम लोग इसे पढ़ने का कोई अधि- मतलब नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, मुझे ऐसा कुछ नहीं, मैं इसके पास कोचिंग वोचिंग भी नहीं करती हूँ।
नहीं, ऐसा कोई कुछ नहीं बोला।
मैं गांव में यहाँ तक कि मैं गांव में रहती भी नहीं हूँ, मैं भागलपुर में रहती हूँ, अपनी बड़ी बहन के पास रहती हूँ। और जातिवादी से मुझे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आजकल का जो जनरेशन है और गंगा जो हम लोग नहाने हाँ हाँ ये सरासर ये सब झूठ है झूठा है।
ये सरासर झूठ है इसका मतलब। हम्म,
इसको लाल बाबू कॉल करके इस सबको बताया है कि तुम ऐसे ऐसे बोलो, पूरा झूठा बोल रहा है।
ठीक। मैंने झगड़ा का कोई विशेष कारण है कि नहीं?
विशेष कारण है कि ये जमीन कारण है।
हम्म,
जब से मेरी मम्मी घर बनाई, यहाँ पे मिट्टी गिराई, हम लोग, मेरा अपना जन्मभूमि है सिसवा पंडौल, जानते होंगे सकरी के पास है सिसवा पंडौल, वो मेरा अपना गांव है। और मेरे पापा को यहाँ पे, पापा मेरे पंडिताई करते हैं, पुजारी हैं काली मंदिर के।
हम्म।
और जब साढ़े पाँच साल हुआ है यहाँ पे मेरा घर, जब एक चाचा है जिनका ये गाछी है, वो हम लोग को ज़मीन दिए और बोले कि तुम लोग यहाँ पे रहो, हम लोग को बसाया गया है। और तब वहाँ पे मेरे घर के सामने आप देख सकते हैं, मेरे दलान के बगल में ही वो तीन टेलर मिट्टी गिरा दिया है, मिंती की दादी मिट्टी गिरा दी है, वहाँ पे गोईठा भी गोबर का बना दी है कि वो मेरा ज़मीन है। मतलब उस सब का विशेष मुद्दा ये है कि हम लोगों को यहाँ से भगाना चाहती है और ये जो ज़मीन है वो भी वो लोग अपनाना चाहती है।
ये अपना आपका अपना ज़मीन है?
अपना ज़मीन नहीं, हम लोगों को बसाया गया है, पर ये प्राइवेट ज़मीन है।
ठीक।